वेलकम फ्रेंट्स सेल्फ अध्यन पर कोरल ड्रो के अंदर हम जो टूल सीख रहे हैं उसमें कंटीनू करते हैं अपने टू पॉइंट लाइन टूल से two point line tune basically हम कोई भी line अगर draw करते हैं तो उसी line से उसी node से आप connect करते हुए कोई और line भी draw कर सकते हैं और इसी तरीके से आप इन notes को बंद करते हुए एक पूरी completely shape बना सकते हैं अगर आप इसमें color fill out करेंगे तो वो color fill हो जाएगा मान लीजिए आपको यहां से एक और line draw करनी है इस node से और आप जो भी line draw कर रहे हो आप चाहते हो वो इसी से trace होती हुए चले तो उस case में हम लेंगे यहां से perpendicular two point line ऐसा करने से जब हम यहां से कोई line बनाएंगे तो आप देखेंगे line हमारे according यहां से draw हो रही है perpendicular से वो angle अपने आप यहां से बदलता रहेगा और आप यहां से line को draw कर सकते हैं अगर आप कोई और shape लेते हैं जैसे circle shape हमने यहां पर ली और two point line tool से हम यहां पर इस्तेमाल कर रहे हैं tangential two point line का तो यह यहां से आप देखेंगे smoothly work कर रही है किस angle पर रखना चाहते हैं लेकिन यहां से यह जो दूसरा point था अगर हम इसको लें perpendicular को तो यह हमारा draw करने के साथ ही move हो रही है तो इस line का इस्तमाल आप कर सकते हैं जब आप angle बदलना चाहें और जो दूसरी line है यहां से आप use कर सकते हैं same तरीके से उसको draw करने के लिए तो node से node connect करके आप कोई भी shape यहां से बना सकते हैं तो यह था हमारा tangential tool और दूसरा था हमारा perpendicular two point line tool और इसको हम पढ़ी चुके हैं two point line tool basically आप चाहें तो इसकी width यहां से change कर सकते हैं यहां से line की width आप change करने के साथ साथ इसका starting point और ending point किस तरीके से आपको दिखाना है और वो सब आप यहां से change कर सकते हैं तो यह था हमारा two point line tool नेक्स्ट क्लास में हम बात करेंगे आगे के tools के बारे में आज की class में इतना ही बाकी के updation के लिए जुड़े रहे से अलफद्धिन के साथ thank you कर दो कर दो